नमस्कार,
नमस्कार, मैं हूं सरिता।
और मैं हूं आशुतोष। आज हम Gears और उनसे जुड़ी कुछ बातों पर चर्चा करेंगे।
हम सभी ने गियर देखे जरूर हैं, लेकिन हो सकता है कि उसके बारे में ज़्यादा विचार ना किया हो।
जैसे कि साइकिल से चढ़ाई चढ़ना काफ़ी मुश्किल होता है, लेकिन अगर गियर वाली साइकिल ले लें तो काफ़ी आसान हो जाता है। तो गियर वाली साइकिल में चढ़ाई चढ़ने के लिए एक्स्ट्रा energy आती कहाँ से है?
यह समझने के लिए हम इस गियर सिस्टम को देखते हैं। इस गियर सिस्टम में जो ये गियर्स लगे हैं दोनों, इनका जो रेशियो है वो वन is to four का है। यानी जब बड़े वाले गियर को एक बार घुमाना हो तो इस छोटे गियर को हमें चार बार घुमाना पड़ेगा। और इस गियर से ये एक और गियर अटैच्ड है, ये एक बार घूमता है तो ये छोटे वाला भी एक बार घूमेगा। अब तीसरे वाले गियर को एक बार घुमाने के लिए हमें इस गियर को चार बार घुमाना पड़ेगा और इसको चार बार घुमाने के लिए हमें इसको सोलह बार घुमाना पड़ेगा। और अगर हमें इसको एक बार घुमाना हो तो हमें इसको चौंसठ बार घुमाना पड़ेगा। तो इसका मैकेनिकल एडवांटेज चौंसठ हुआ। तो इस बड़े पहिए को घुमाने के लिए मुझे यहाँ पे बहुत कम फोर्स लगाना पड़ रहा है, लेकिन अगर मैं इस बड़े पहिए से इसको घुमाना चाहूँ, इस छोटे वाले व्हील को, तो मैं कितना भी जोर लगा लूँ ये मेरे से तो नहीं घूम पाएगा, क्योंकि इसको घुमाने के लिए चौंसठ गुना फोर्स मुझे लगाना पड़ेगा।
मैकेनिकल एडवांटेज का इस्तेमाल करके ही हमने ये छोटी मगर बहुत पावरफुल मशीन भी बनाई है। इसमें इस गियर के पच्चीस टीथ हैं और ये इस वर्म गियर से जुड़ा है। तो जब ये वर्म गियर पच्चीस बार घूमता है तो ये गियर एक बार घूमता है। इसका मैकेनिकल एडवांटेज हुआ पच्चीस। और इसी तरीके के हमने पांच सिस्टम्स लगाए हैं। तो इस गियर ट्रेन का एडवांटेज हो गया पच्चीस टू the power five, जो कि हुआ लगभग एक करोड़। तो ये जो मशीन है इसका मैकेनिकल एडवांटेज है एक करोड़।
इसी मैकेनिकल एडवांटेज का यूज इस सुंदर लैंप में भी किया है, जो हमने सबसे पहले देखा था। तो इसमें यहाँ पे इस हैंडल से एक छोटा गियर अटैच्ड है और इस छोटे गियर से ये बड़ा गियर जुड़ा हुआ है, और जिनका gear ratio one is to four का ही है। इस बड़े गियर से एक और छोटा गियर जुड़ा हुआ है, इस छोटे गियर से एक और बड़ा गियर। तो टोटल जो मैकेनिकल एडवांटेज इसमें मिला वो मिला सोलह का। और इसको आगे पीछे करने के लिए ये अलग अलग तरह के हिंज जुड़े हुए हैं, जिससे इसको घुमाते हैं तो ये आगे पीछे होता है।
Gears का इस्तेमाल करके ही हमने एक और सुंदर खिलौना बनाया है। इसमें आगे कई सारे स्क्वायर्स हैं और पीछे एक ही साइज के बहुत सारे गियर्स। तो जब हम इसको घुमाते हैं तो सारे गियर एक साथ घूमते हैं और सामने क्या होता है, भारत का नक्शा तैयार।
तो वापस आते हैं अपनी गियर वाली साइकिल पर। बिना गियर वाली साइकिल में पेडल के गियर के टीथ पहिए के गियर से ज़्यादा होते हैं, यानी पेडल को एक बार घुमाने से पहिया एक से ज़्यादा बार घूमता है, तो गियर रेशो एक से कम हो गया और इसलिए साधारण साइकिल का मैकेनिकल एडवांटेज एक से कम होता है।
गियर वाली साइकिल में हम गियर रेशियो को बढ़ा सकते हैं। इससे साइकिल का मैकेनिकल एडवांटेज एक से ज़्यादा हो जाता है और पेडल को कई बार घुमाने से पहिया थोड़ा सा आगे बढ़ता है। यानी कि गियर वाली साइकिल को भी चलाने के लिए ऊर्जा तो उतनी ही लगती है, बस फोर्स कम हो जाता है। वैसे साइकिल की मैकेनिकल एडवांटेज में पेडल की लंबाई और पहिए के रेडियस का भी फर्क पड़ता है।
और आज का सवाल भी आपके लिए इस एक करोड़ के मैकेनिकल एडवांटेज वाली मशीन के बारे में है। ये साठ आर पी एम की मोटर यहाँ पे लगी है, तो इस लास्ट वाले गियर को एक बार घूमने के लिए कितना समय लगेगा ये आपको बताना है।
तो अपने जवाब कमेंट में पोस्ट करें और देखिए कि आपके घर और आसपास गियर कहाँ-कहाँ यूज होते हैं।